Hello friends, this is Gautam Pandey coming up with the next round of Bas5Minute. तो आज के बस पाँच मिनट में हम बात करेंगे India to host International Olympic Committee session in 2023। तो फर्स्ट ऑफ ऑल ये देखते हैं कि आखिर ये न्यूज़ में क्यों है। देखिए, रिसेंटली एक न्यूज़ आई थी जिसमें कहा गया है कि आईओसी के 2003 में होने वाले सेशन को इंडिया होस्ट करने वाला है। तो इस वीडियो में हम समझेंगे कि आईओसी क्या है, आईओसी क्या-क्या काम करता है और इंडिया में इस सेशन के होने से इंडिया को क्या प्रॉफिट होने वाला है, और साथ ही साथ olympic के कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स को भी समझेंगे। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम जरा आईओसी के विषय में समझते हैं। देखिए, आईओसी olympic की गवर्निंग बॉडी है जिसका काम ही है कि olympic कहाँ होगा, कैसे होगा, कौन-कौन से नेशन उसमें पार्टिसिपेट करेंगे, कौन-कौन से इवेंट्स को पार्टिसिपेट किया जाएगा और इसकी फंडिंग वगैरह कैसी होगी, उस सारी बातों को आईओसी ही मेंटेन करती है। इसे एस्टेब्लिश किया गया था 23 जून 1894 को। और अगर इसके विजन की बात करें तो आईओसी का विजन है कि स्पोर्ट्स के माध्यम से एक बेटर वर्ल्ड को बिल्ड किया जाए, मीन्स स्पोर्ट्स के माध्यम से एक अच्छा भविष्य बनाया जाए, अच्छा वर्ल्ड बनाया जाए। तो अब जरा हम समझते हैं इंडिया में होने वाले इस सेशन से क्या होने वाला है और इंडिया में इसके क्या-क्या पॉइंट है, जरा समझते हैं। देखिए देखिए इंडिया में 2023 में आईओसी का सेशन होगा, ये होगा 139 सेशन, ये होने वाला है mumbai में। और इससे पहले 40 ईयर्स एगो, आप समझिए, पहले इंडिया में ऐसा सेशन हुआ था 1983 में, ये हुआ था न्यू दिल्ली में, ये हमारा फर्स्ट सेशन था। मीन्स इंडिया में जो 23 में होने वाला है ये सेकंड सेशन होगा। और इसके लिए जब बिडिंग हो रही थी, वोटिंग हो रही थी, तो कहा गया कि जितने भी मेंबर्स थे जो पार्टिसिपेट कर रहे थे वोटिंग में, उन्होंने सबने मिलकर 99% वोट इंडिया को मिला है। मैं समझिए इसमें क्या होता है कि इस आईओसी की मीटिंग में जो भी इसके वोटिंग मेंबर्स हैं, जैसे 101 इसके वोटिंग मेंबर्स होते हैं और 45 ऑनररी मेंबर्स होते हैं, तो कुल मिलाकर 146 वोट में से अप्रॉक्स समझिए 99% वोट इंडिया को मिले हैं। तो इंडिया के लिए ये बहुत ही अच्छी बात है। तो अब जरा हम समझते हैं कि इंडिया में होने वाले इस मीटिंग से इंडिया क्या प्रॉफिट हो सकता है। देखिए, एक्सपर्ट्स का कहना है कि जिस भी नेशन में आईओसी की कभी सेशन हुई है उसे कभी ना कभी olympic को होस्ट करने का मौका मिला है। तो क्या ऐसा लगता है कि इंडिया को भी olympic को होस्ट करने का मौका मिलेगा? देखिए, इतना आसान नहीं है कहना, क्योंकि 2032 तक तो जितने भी olympic के सेशन हैं वो ऑलरेडी प्री बुकड हैं। कहाँ कहाँ होने वाले हैं जरा एक बार हम रिकॉल कर लेते हैं। देखिए, 2024 की हम बात करें तो ये होने वाला है फ्रांस में, पेरिस में होने वाला है। 28 की बात करें अगर हम तो ये होने वाला है हमारा यूएसए में। और 2032 की बात करें तो ये हमारा होने वाला है ऑस्ट्रेलिया में।
मीन्स 2032 तक तो इंडिया को कोई चांस नहीं है कि कोई मौका मिलने वाला है। तो होप ऐसा कहा जा रहा है एक्सपर्ट्स द्वारा कि हो सकता है कि 2032 के बाद जो olympic होने वाला है उसे होस्ट करने का मौका इंडिया को मिल जाए। अगर ऐसा होता है तो इंडिया के लिए एक बहुत बड़ा माइलस्टोन हो जाएगा, बहुत बड़ा अचीवमेंट हो जाएगा। तो अब जरा हम olympic के विषय में कुछ फैक्ट्स को समझते हैं। देखिए जरा, olympic ऐसा नहीं कभी स्टार्ट हुआ है, ये हमारे बीसी टाइम से चला आ रहा है। देखिए एट्थ सेंचुरी बीसी से लेकर फोर्थ सेंचुरी एडी तक ऐसा इवेंट्स होता रहा था, लेकिन अगर मॉडर्न olympic की अगर हम बात करें तो ये फर्स्ट टाइम हुआ था 1896 में, ये हुआ था एथेंस में, जब 1849 में International Olympic Committee को इस्टेब्लिश किया गया था। उसके बाद जाकर 1896 में फर्स्ट टाइम ये मॉडर्न olympic हुआ था। तब से हर फोर ईयर में olympic किसी ना किसी नेशन में ऑर्गेनाइज किया जाता है। अगर करेंट्स की बात करें तो आप अप्रॉक्स समझिए 200 प्लस नेशन इसमें पार्टिसिपेट कर रहे हैं और मोर देन 400 इवेंट्स, एक बहुत बड़ा इवेंट्स है, मोर देन 400 इवेंट्स इसमें पार्टिसिपेट किया जाता है। तो होप आपको ये वीडियो समझ में आया होगा। Thanks for watching.
Current Affairs by ForumIAS is an all-in-one program that covers the dynamic aspect of the syllabus from both prelims and mains perspective. Last year, we have helped more than 100 students crack IAS with our current affairs classes.